नमस्कार मित्रों, Abhiyan civil services में आप सभी का स्वागत है। मित्रों, आज हम वर्ल्ड हिस्ट्री की एक डेमो क्लास लेंगे जिसके माध्यम से हम पूरा क्लास कवर करेंगे और इसका कुछ चार्ज रखा जाएगा। पहले तो हम टॉपिक को पूरा देख लेते हैं कि कितने टॉपिक, उसको सब टॉपिक में कैसे, एक बुक से मैंने लिखा है ये, चूंकि सिलेबस बहुत ही शॉर्ट में दिया हुआ है। ये टॉपिक नंबर फाइव है और पेपर वन से संबंधित है ये विश्व इतिहास पूरा। तो इसको हम सब टॉपिक टॉपिक में क्या क्या पढ़ना है हमें ये देखेंगे इस वीडियो में, और कुछ प्रश्नों को देखेंगे कि हम कैसे आपको पूरा सिलेबस कर, कवर कराएंगे। जैसे <clears throat> अमेरिकी क्रांति को, जो कि आप देखेंगे तो सिलेबस में आपको दिखेगा नहीं, लेकिन ये पूरी पूरा नोट्स तैयार है जो वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए है। और इसके बाद भी आप देखेंगे तो पूरा हम लोगों का सिलेबस तैयार हो गया है ऐसे सिनॉप्सिस फॉर्म में। आप इसको देखेंगे, एक पार्ट हम आज कराएंगे अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम, और इसके क्या क्या उपयोग कर पाएंगे आप नोट्स को, कैसे यूज करेंगे। आइए मित्रों, पहले देख लेते हैं कि सिलेबस क्या क्या रहेगा और क्या क्या हमें पढ़ना है। क्योंकि बहुत सारे मित्रों का फोन आया कि सर सिलेबस में कुछ समस्या हो रही है, समस्या सभी को होगी, तो उसको हम देख लेते हैं पहले सिलेबस में आप क्या क्या पढ़ेंगे। तो पहले देखेंगे हम इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन सिलेबस। अगर आप हम देखते हैं सिलेबस को, अगर हम देखेंगे तो आप आप यहाँ पे पाएंगे कि ये पूरा सिलेबस अगर हम पढ़ते हैं, history of the world will include events from eighteenth century to middle of the twentieth century such as French Revolution of seventeen eighty-nine, Industrial Revolution, World Wars, redrawal of national boundaries, socialism, Nazism, fascism, et cetera, their forms and effect on the society. Hindi में भी देख लेंगे हम। तो बहुत ही छोटे में सिलेबस दे दिया गया है, जबकि सिलेबस इसका काफी अधिक है। विश्व के इतिहास में अठारहवीं सदी से बीसवीं सदी के मध्य तक की घटनाएं, जैसे फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी, औद्योगिक क्रांति, विश्व युद्ध, राष्ट्रीय सीमाओं का पुनः सीमांकन, उपनिवेशवाद की समाप्ति, राजनीतिक दर्शन शास्त्र जैसे साम्यवाद, पूंजीवाद, समाजवाद, नाजीवाद, फांसीवाद इत्यादि के रूप में और समाज पर उनके प्रभाव इत्यादि शामिल हैं। जो इत्यादि और आदि लिखा है ना, ये बहुत सारी चीजों को समेटे हुए हैं।
तो इसको हम पूरा देखेंगे कि क्या क्या आपको टोटल बारह टॉपिक में कैटेगराइज किया गया है। विजार्ड की एक बुक थी और किसी बुक में हमने देखा था सिलेबस को बहुत अच्छे से डिफाइन किया था, तो वो हम आपको देंगे। और एक प्रश्न और एक टॉपिक आज कवर करेंगे जिसके माध्यम से आपको दो तीन डेमो हम दे देंगे। उसके बाद पूरा कार्यक्रम के लिए हम कुछ चार्ज करेंगे आपको। अगर आप लोग रेडी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आइए देखते हैं। तो पहला औद्योगिक क्रांति हम देख लेंगे। औद्योगिक क्रांति सिलेबस में है तो उसके क्या क्या सब टॉपिक होंगे, आप इसको माइक्रो एनालिसिस कर सकते हैं। तो डिक्लाइन ऑफ फ्यूडलिज्म, सामंतवाद का पतन, ये दोनों ही भाषाओं में मैंने दे दिया है यहाँ पे। इसका पी डी एफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सिलेबस का हम दे देंगे, आप लोग इसको जरूर याद कर लीजिएगा। बिगनिंग ऑफ रेनेसेंस, पुनर्जागरण की शुरुआत, ये सिलेबस में है नहीं लेकिन थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको बनाना पड़ेगा कि पुनर्जागरण की शुरुआत क्या क्या हुई थी, क्या क्या घटनाएं हुई थी। प्री इंडस्ट्रियल यूरोप, औद्योगिक क्रांति से पूर्व का यूरोप देखेंगे हम। एग्रीकल्चरल रिवोल्यूशन, कृषि क्रांति, चूंकि औद्योगिक क्रांति के लिए कृषि क्रांति भी जरूरी थी। Factors that led to industrial revolution, औद्योगिक क्रांति के प्रमुख जो फैक्टर्स हैं, कारक हैं, उनके बारे में पढ़ना है हमें। इंपैक्ट ऑफ इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन, औद्योगिक क्रांति के प्रभाव क्या क्या हैं, विश्व पे प्रभाव और भारत पे भी प्रभाव इसके साथ साथ हम देखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक आप देखेंगे फ्रेंच रिवोल्यूशन। फ्रेंच रिवोल्यूशन में क्या क्या पढ़ना है हमें, इसके काजेज क्या क्या हैं, कारण क्या क्या हैं। The revolution in France, France की क्रांति के जो मुख्य घटक हैं उनको हम देखेंगे। फ्रांस अंडर नेपोलियन, नेपोलियन के अधीन फ्रांस की क्या स्थिति थी उसके बारे में हम पढ़ेंगे। इंपैक्ट ऑफ रिवोल्यूशन, क्रांति का प्रभाव क्या क्या था। सिग्निफिकेंस ऑफ रिवोल्यूशन, इसकी क्रांति का महत्व कहां कहां था और इसका विश्व के अन्य देशों पे प्रभाव को भी हम देखेंगे। नेशनलिज्म इन यूरोप, यूरोप में राष्ट्रवाद, ये भी छोटा सा ही टॉपिक है, बहुत बड़ा नहीं है। Rise of nation state system, राष्ट्रीय राजतंत्र का, राज्यतंत्र का उदय। यूनिफिकेशन ऑफ इटली, ये है आपका यूनिफिकेशन ऑफ इटली और यूनिफिकेशन ऑफ जर्मनी, ये सीधे सीधे है सिलेबस में लिखा हुआ है, जो राज्यों का एकीकरण है। बाउंड्री का जो बात आएगी उसमें भी ये शामिल है। अगला प्रश्न, अगला टॉपिक है हमारा चौथा, कॉलोनियलिज्म एंड इंपीरियलिज्म, ये सीधा सीधा लिखा हुआ है, उपनिवेशवाद एवं साम्राज्यवाद। तो कॉलोनियलिज्म क्या है पहले ये देखेंगे। The age of imperialism, साम्राज्यवाद का युग कैसे शुरुआत होती है इसकी।
इंपीरियलिज्म इन एशिया, एशिया में साम्राज्यवाद कहां कहां फैला, भारत में भी देखेंगे। एनालिसिस ऑफ कॉलोनियलिज्म, तो ये उपनिवेशवाद की समीक्षा भी हम करेंगे। तो ये सब टॉपिक्स हैं, छोटे छोटे हैं, बहुत आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है कि सिलेबस इतना ज्यादा है, क्योंकि इसको पूरा ओपन कर दिया गया है कि ये क्या क्या आपको स्टडी करना है। काफी लोगों को समस्याएं हो रही थी, इस वजह से आ, मैं ये वीडियो बना रहा हूं। इमरजेंस ऑफ यूएसए, अब डायरेक्ट यूएसए अमेरिकन रिवॉल्यूशन है नहीं सिलेबस में, फिर भी हमें जानना जरूरी है और उसके क्या क्या इंपैक्ट पड़े भारत पे, फ्रांस पे, ब्रिटेन पे, वो सारा इसमें देखेंगे हम। फाउंडेशन ऑफ अमेरिकन कॉलोनीज, तो अमेरिकी उपनिवेशों की स्थापना, the independence of U S A, U S A की स्वतंत्रता, अमेरिकी क्रांति, what was the impact of American revolution, अमेरिकी क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा, पॉलिटिकल इफेक्ट ऑफ रिवॉल्यूशन, राजनैतिक जो प्रभाव है उसको हम देखेंगे, और how did American revolution impact French revolution, क्योंकि फ्रांस क्रांति की क्रांति डायरेक्ट लिखा हुआ है सिलेबस में, तो हम यहां से देखेंगे कि अमेरिकी क्रांति का फ्रांस की क्रांति पर कैसे प्रभाव पड़ा। यूएस सिविल वार, यह है सिलेबस में, यूएस गृह युद्ध जो बोलते हैं सिविल वार, वो पढ़ना है। Impact of civil war on U S A, U S A पर गृह युद्ध का प्रभाव और यूएसए के गृह युद्ध का वैश्विक प्रभाव और भारत पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, ये भी हम देखेंगे। ये सिलेबस होगा। अगला देखेंगे वर्ल्ड वार फर्स्ट, प्रथम विश्व युद्ध देखेंगे। प्रथम विश्व युद्ध में मुख्य मुख्य कारण देखेंगे, युद्ध के प्रमुख कारण, युद्ध के प्रमुख घटनाक्रम और उनकी एनालिसिस करनी है हमें, समीक्षा करनी है। कॉन्सिक्वेंसेस देखेंगे, युद्ध के परिणाम, आफ्टरमाथ the war, युद्ध के बाद की स्थिति, और league of L E A है यहाँ पे, मिस हो गया है, L E A G U E, League of Nations, राष्ट्रों का संघ बना, ये भी सिलेबस में है आपके। रशियन रिवॉल्यूशन, ये भी है सिलेबस में, रूस की क्रांति, तो इसको अच्छे से देखना है। क्रांति के पहले की प्रमुख घटनाएं, major events in pre revolution Russia, causes इसके क्या क्या हैं, इसके परिणाम क्या क्या हैं, कॉन्सिक्वेंसेस। उसके बाद युद्ध के बाद की स्थिति, aftermath the war, post Lenin Russia, Lenin के बाद का रूस, इंटरवार ईयर्स, ये ये डायरेक्ट दिया नहीं गया है, लेकिन अठारहवीं शताब्दी से लेकर के बीसवीं शताब्दी मध्य के मध्य सभी जो घटनाक्रम है, जो मुख्य घटनाक्रम है, उनका हमें अध्ययन करना ही करना है। तो युद्धों के मध्य का समय क्या क्या था? The great depression, महामंदी, ये आपको पढ़ना ही पढ़ना होता है, ये कई जगह आपको यूज आएगा, इसका उपयोग आप देख सकते हैं। Rise of fascism in Italy लिखा हुआ है सिलेबस में, इटली में फांसीवाद का उदय। Rise of Nazism in Germany, Germany में नाजीवाद का उदय। सोवियत यूनियन, ये पढ़ना ही है, सोवियत संघ क्या था, कैसे इसका गठन हुआ, कैसे इसका विघटन हुआ, ये भी हम देखेंगे। वर्ल्ड वार टू, द्वितीय विश्व युद्ध देखेंगे। कॉजेज ऑफ the war, इसमें सभी वार में आप देखेंगे कि कारण, परिणाम और युद्ध के बाद की स्थिति और युद्ध की समीक्षा, ये सारे पढ़ने हैं। Causes of the war, consequences, aftermath और एनालिसिस ऑफ the war. अगला टॉपिक देखेंगे development of the Middle East. ये डायरेक्ट आपको मिलेगा नहीं, लेकिन ये छोटा सा टॉपिक है, इसको आप पढ़ेंगे। पूरा जो आप टॉपिक आप देख रहे हैं इसको हम लोग जो है बीस से बाईस क्लासेस होंगी, आधे आधे घंटे की, बीस से बाईस क्लासेस, जिसमें ये खत्म हो जाएगी। तीस से पैंतीस मिनट की बाईस क्लासेस होंगी, उसमें में ये सिलेबस कवर हो जाएगा। कोल्ड वार देखेंगे, शीत युद्ध, पॉलिटिकल फिलोसफी, राजनीतिक दर्शन, इसमें पूंजीवाद, समाजवाद और साम्यवाद, capitalism, socialism and communism. Post cold war world देखेंगे, शीत युद्ध का समय जो होता है, शीत युद्ध के बाद का समय, कोल्ड वार तो हो गया, उसके बाद देखेंगे हम शीत युद्ध के बाद का समय, ये छोटा टॉपिक ही है। नाइनटीन नाइंटी वन से तक वैश्विक मुद्दे जो हैं, प्रमुख मुद्दे होंगे उनके बारे में। इंटीग्रेशन ऑफ यूरोप, यूरोप का एकीकरण और यूरोपियन जो एकीकरण के समय घटनाएं, कालानुक्रम क्या क्या था उसको देखेंगे। उसके बाद चीन का उदय, राइज ऑफ चाइना। तो ये सारे माइक्रो टॉपिक्स हैं। आइए मित्रों देख लेते हैं कि हम कैसे क्लासेस को कंटिन्यू करेंगे और आप लोग उसका लाभ कैसे उठा सकते हैं। इसके माध्यम से हम देखेंगे कि अमेरिकी क्रांति से संबंधित या क्रांति के बाद की स्थिति, कारण या जो भी चीजें एग्जाम में पूछी जा सकती हैं वो सारी हमने एक फैक्चुअल फॉर्म में लिख दिया है और उसको सीक्वेंस में लिखा है, जो आपके लिए काफी आसान हो जाएगा। ये दो पेज में पूरा सिनॉप्सिस आपको मिल जाएगी और इसके लिए आप कुछ बुक पहले से ही पढ़ लीजिए। बुक का नाम आप लिख सकते हैं, विजार्ड की बुक है, आप विजार्ड की बुक ले लीजिए, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही अच्छी है। वर्ल्ड हिस्ट्री के लिए हिंदी इंग्लिश दोनों में ही। स्पेक्ट्रम की आप ले सकते हैं, स्पेक्ट्रम की भी हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। कोई नोट्स पढ़ सकते हैं, मणिकांत सर का नोट्स ले लीजिए या मनीष चौधरी जी का नोट्स होगा निश्चय आई ए एस और the study Manikant sir का नोट्स, दोनों में से कोई एक पढ़ सकते हैं। तो इतने नोट्स पढ़िए और बाकी हमारे जो नोट्स मिल जाएंगे आपको। ये पूरा कार्यक्रम चलेगा, आपको पी डी एफ भी इसमें मिलेगा। और जो लोग भी इस कार्यक्रम से जुड़ना चाहते हैं, पूरा वीडियो आप देखना चाहते हैं, तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखिएगा या हमारा व्हाट्सएप नंबर है उसको नोट कर लीजिए, double eight zero two nine one three five one seven. इस पे आप व्हाट्सएप करेंगे तो इसको हम एक दो दिन में शुरू करेंगे। तो आइए देखते हैं कैसे प्रश्नों को हम समझेंगे, पूरी घटनाक्रम को कैसे समझेंगे कि किसी भी तरीके से अगर प्रश्न पूछा जाए तो उसको हम सॉल्व करेंगे। तो इसमें अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम में भूमिका जैसे लिखेंगे, अमेरिकी स्वतंत्रता संग्राम विश्व इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना है। ब्रिटेन में ने अमेरिका के तटीय क्षेत्रों पर नियंत्रण किया, तेरह राज्य बनाए गए। कई कारणों से व्यापारी, कामगार, अपराधी, युद्ध में आहत लोग यू एस ए भागकर पहुंचे। यू एस ए में संसाधन भी बहुत पर्याप्त थे। तो यही यही क्रांति के प्रमुख ये लिखेंगे भूमिका में। क्रांति के कारण लिखेंगे तो कारण में हम दीर्घकालीन कारण, खास करके आर्थिक और राजनीतिक नियंत्रण की बात करेंगे। तो आर्थिक कारण में देखेंगे मातृदेश की आवश्यकता को पूरा करना, जो साम्राज्यवाद और इन सब चीजों को आप देखेंगे, कॉलोनियलिज्म, उपनिवेशवाद के लिए। सोलह सौ इक्यावन में अमेरिका से आयात निर्यात केवल ब्रिटिश या उसके उपनिवेशों में निर्मित जहाजों पर होगा, ये आर्थिक कारण था इसका। सोलह सौ साठ इन जहाजों के मालिक व इनके कर्मचारी ब्रिटिश या उसके उपनिवेश से होंगे। तो अमेरिकियों में ये क्रांति के कारण थे कि उनका इग्नोरेंस किया जा रहा था। सत्रह सौ पचास में अमेरिका में सभी लौह उद्योग व ढलाई बंद कर दिए गए, उद्योगों को वहां पे नुकसान पहुंचाया गया। इसके राजनीतिक कारण देखेंगे, अमेरिकी क्रांति में वर्गीय संघर्ष को अलग नहीं किया जा सकता। शीर्ष वर्ग पर अमेरिकी कुलीन थे जो क्रांति के पक्षधर नहीं थे, जो कि हर जगह होता है। दो वर्ग होते हैं, जो भी पूंजीपात पूंजीपति वर्ग होता है और सर्वहारा वर्ग होता है। नवोदित बुर्जुआ वर्ग ने उसकी स्थिति के विरुद्ध चुनौती देनी चाहिए। विचारों की भूमिका ये काफी महत्वपूर्ण है।
यूरोपीय विचारधारा छन छन कर अमेरिकी उपनिवेश में पहुंचने लगी। लॉक एंड हॉब्स की विचारधारा लोकप्रिय। अमेरिकी विचारक ओटिस स्टीफर हॉपकिंस सैमुअल ने उपनिवेशों के अधिकारों की बात की। तात्कालिक कारण में हम देखेंगे सप्तवर्षीय युद्ध एवं कठोर औपनिवेशिक नीति। तो इतने सारे पॉइंट्स भी आप लिख देंगे किसी भी प्रकार से तो आपको पूरा। ग्रेनविले एक एक्ट था, सुगर एक्ट, स्टाम्प एक्ट और currency act. Boston Tea Party का भी बहुत बड़ा योगदान है। लॉर्ड नॉर्थ की कठोर नीति और फिलाडेल्फिया कांग्रेस और अमेरिकी जनता की डिमांड थी। तो आप लोग बुक पढ़ लेंगे एक बार और उसके बाद हम इसको ब्रीफ भी करेंगे। कैसे ब्रीफ करेंगे, कल एक और वीडियो डालेंगे किसी और टॉपिक पे। और जो लोग भी इस कार्यक्रम से जुड़ना चाहेंगे वो व्हाट्सएप जरूर करेंगे। ब्रिटिश असफलता के कारण अमेरिकी शक्ति का सही अनुमान नहीं लगाना, गृह युद्ध समझने की भूल और दोनों के बीच की दूरी एवं यातायात साधनों का अभाव, क्योंकि अमेरिका से ब्रिटेन की दूरी काफी थी और यातायात साधन उतने अच्छे नहीं थे। फ्रांस, स्पेन, हॉलैंड द्वारा यू एस ए को समर्थन, अमेरिका की छापामार शैली, जो अमेरिकी सैनिक थे या जो क्रांतिकारी थे उनकी छापामार शैली और ब्रिटिश सेना में तालमेल का अभाव, उन्होंने बहुत ही हल्के में ले लिया इस क्रांति को। परिणाम या प्रभाव देखेंगे, अमेरिका पर प्रभाव देखेंगे, लोकतांत्रिक गण लोकतांत्रिक गणतंत्र, संविधान पर आधारित सरकार, शिक्षा, कृषि का विकास, परिवहन का विकास, यह अमेरिका पर प्रभाव है। यूरोप पर प्रभाव देखेंगे, ब्रिटेन द्वारा श्वेत उपनिवेशों की को स्वायत्तता, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया में आप देखेंगे और न्यूजीलैंड में इसकी मांग आगे बढ़ी थी। कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में धीरे धीरे उपनिवेश स्वतंत्र होने लगे और फ्रांस की क्रांति को प्रेरणा यहीं से मिलती है। भारत पे भी इसका प्रभाव पड़ता है, अभी आगे हम देखेंगे। इटली, जर्मनी पर प्रभाव और दक्षिण अमेरिका पर प्रभाव। इसके लिए कुछ फैक्ट्स हैं। तेरह उपनिवेशों ने चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर में स्वतंत्रता की घोषणा की और सत्रह सौ छिहत्तर में ब्रिटिश सेना सरारोगा के युद्ध में हार गई। सराटोगा है ये, सरटोगा। फ्रांस, स्पेन, हॉलैंड ने अमेरिकी उपनिवेशों को की सहायता देने का वादा किया और सत्रह सौ तिरासी में वर्साय की संधि। ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आप कहीं भी यूज कर सकते हैं। इसका महत्व देखेंगे। पहली बार जनसंप्रभुता की का सम्मान, धर्म को व्यक्तिगत मुद्दा माना गया और इस तरह विश्व के सबसे बड़े गणतंत्र की स्थापना हुई। तो इतने पॉइंट्स आप लिख देंगे तो अमेरिकी क्रांति से संबंधित कोई भी प्रश्न आएगा किसी भी प्रकार से तो आप उसको हैंडल कर सकते हैं। कल हम एक वीडियो के माध्यम से आपको फ्रांसीसी क्रांति की पूरी संरचना इसी प्रकार से, और उसको पूरा डिस्क्राइब करेंगे, डिटेल में करेंगे। क्योंकि आज वीडियो काफी लंबी हो जाती, इस वजह से मैं इसको डिस्क्राइब नहीं कर पा रहा हूं। और जो लोग भी इस कार्यक्रम से जुड़ना चाह रहे हैं, इसके लिए हम सेपरेट ग्रुप बनाएंगे और वीडियोस उनको प्राइवेट दिया जाएगा। तो वो हमें double eight zero two nine one three five one seven पे व्हाट्सएप करें। और और भी हमारे टेस्ट कार्यक्रम चल रहे हैं, टेस्ट सीरीज चार टेस्ट हो चुके हैं और उसको आगे भी कंटिन्यू किया जाएगा, और उसका इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। उसके बाद आप हमारा चार सौ प्रश्नों का फ्रेमिंग ले सकते हैं, उसको भी आप परचेज कर सकते हैं। इसकी कॉस्ट टू थाउजेंड है और इसकी कॉस्ट जो है थ्री थाउजेंड टेस्ट सीरीज की है। और इसकी कॉस्ट हम एक दो दिन में डिसाइड कर देंगे। जो वीडियोस और पीडीएफ के लिए ये नोट्स अलग से भी आपको मिलेगा। और जो लोग भी हमारे टेस्ट कार्यक्रम से जुड़े हैं उनको भी एक नॉमिनल फीस लगा करके इस सभी कार्यक्रम से जोड़ लिया जाएगा, क्योंकि आंसर लिखने में सभी को समस्या हो रही है। तो पहले हम क्लास ले लें। ये सारे नोट्स हमारे तैयार हैं। एथिक्स पे एथिक्स का पूरा नोट्स तैयार है, गवर्नेंस का पूरा तैयार है, मॉडर्न इंडिया का पूरा नोट्स तैयार है, और art and culture art and culture का पूरा तैयार है, ज्योग्राफी, इकोनॉमी इकोनॉमी और साइंस टेक वो हम सिर्फ करंट से देंगे। और जो बेसिक चीजें हैं हमारे पास नोट्स पूरा तैयार है। थोड़ा सा नोट्स बनाने में हम लोग इस समय व्यस्त हैं। तो मित्रों, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य करें और कार्यक्रम से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप जरूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।